iPhone 15 Pro versus iPhone 14 Pro, big daddy versus big daddy. क्या आपको iPhone 14 के बाद iPhone 15 Pro या Pro Max पे अपग्रेड करना चाहिए, या फिर अगर आपके पास iPhone 11, 12, 13 है तो क्या आपको 15 Pro या Pro Max की जरूरत है? डिफरेंसेस की हम लोग जो इस वीडियो में बात करने वाले हैं। आप लोग चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कर दो। बहुत सारे लोग वीडियोस देख रहे हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर रहे। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं, जो हम लोग देखते हैं वो है लुक और Design की, फोन कैसा दिख रहा है। तो apple ने जो एक नई चीज ऐड करी है अपनी कंप्लीट 15 सीरीज में, वो है कर्व्ड या फिर हम लोग बोल सकते हैं कॉन्ट्यू Design. साइड से जो है ग्रिप अच्छी करने के लिए फोन को थोड़ा सा कर्व कर दिया है ताकि आप लोग जो है फोन को अच्छे से पकड़ पाओ। अगर मैं इस 14 Pro की बात करूं तो मेरे को ऑनेस्टली ये फोन थोड़ा सा साइड से जो है चुभता है और मैं थोड़ा अनकंफर्टेबल फील करता हूं कभी-कभी, और इसलिए एक कवर यूज करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। बट मे बी 15 Pro में वो चीज आपको जरूरत नहीं लगेगी। और साथ ही साथ एक सबसे बड़ा अपग्रेड जो apple का मेन चीज रहा है, apple ने बड़ा बड़ा हाईलाइट किया है, वो है टाइटेनियम बॉडी। आपको जो है एरोस्पेस टाइटेनियम ग्रेड 5 देखने के लिए मिलता है। यहाँ पे स्टेनलेस स्टील है 14 Pro पे, और फिंगरप्रिंट्स की मतलब मैं क्या बात करूं, फिंगरप्रिंट्स की वजह से ये फोन बहुत ज्यादा गंदा दिखता था। टू बी ऑनेस्ट ये स्टेनलेस स्टील फोन को थोड़ा और प्रीमियम जरूर बनाता है। मे बी टाइटेनियम थोड़ा सा फोन को डल जरूर बनाएगा, लेकिन वो और ज्यादा ड्यूरेबल है और लेस वेट है। ऊपर से टाइटेनियम जो है वो आपको थोड़ा मैट फिनिश में देखने के लिए मिलता है, ब्रश टाइटेनियम है तो मे बी जो है वो और ज्यादा अच्छा लगेगा। बाकी जब हाथ में आएगा तो हम लोग और डिटेल में बात करेंगे। साथ ही साथ अगर हम लोग बैक से बात करें तो लार्जर Camera सेंसर आपको देखने के लिए मिलते हैं as compare to iPhone 14 Pro। और यहाँ पे ऑब्वियस सी बात है, apple हर साल जो है Camera थोड़ा थोड़ा बढ़ाता जा रहा है। अगर मैं थोड़ी कलर्स की बात करूं, जो आपको चार कलर्स देखने के लिए मिलते हैं, इस बार के कलर्स थोड़े मेरे को ऑनेस्टली बेटर लगे, लेकिन मैक्सिमम लोगों को नहीं लगे। लेकिन मैं अपना रीजन बताता हूँ। ये जो 14 Pro का आप कलर देख रहे हो, apple का जो मेन कलर हर साल रहता है, तो ये जो 14 Pro है ये कभी-कभी मेरे को कलर समझ ही नहीं आता, बिकॉज कभी ये कलर साइड से कैसा दिखता है, कभी कैसा दिखता है। तो मेरे को जो है ऑनेस्टली ये 14 Pro का कलर बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। बट वहीं पे अगर मैं ब्लू की बात करूं या फिर नेचुरल टाइटेनियम की बात करूं तो कलर्स डल जरूर है as compare to 14 Pro series, but थोड़े से प्रीमियम और मैट फिनिश में आते हैं। टेक्सचर्ड फिनिश जो है इस बार iPhone 15 Pro सीरीज पे की गई है। पीछे की तरफ से अगर मैं बात करूं तो ये एक बड़ा डिफरेंस आप लोगों को देखने के लिए मिलता है। एंड लुक और Design में एक साइड में लुक चेंज होगा, ये फाइनली ये साइलेंट स्विच चला गया, आपको अब एक्शन बटन देखने के लिए मिलता है iPhone 15 Pro सीरीज में, जो कि आप मल्टीपल तरीके से जो है कस्टमाइज कर सकते हो। वेट की बात करें तो एक सबसे बड़ा अपग्रेड iPhone 14 Pro का वेट था 206 ग्राम्स और वहीं पे iPhone 15 Pro का वेट है 187 ग्राम्स। मेरे को ये फोन ऑलरेडी हैवी लगता है, अब ये मल्टीपल ग्राम्स कम होंगे तो मे बी iPhone 15 या iPhone 15 plus वाली फील जो है आने वाली है। Display पे आते हैं, Display पे कोई भी बड़ा चेंज नहीं है, सिर्फ एक चेंज है। अब आपको जो है बेजल्स और थिन देखने के लिए मिलती है, एक एक्स्ट्रा एज मिल रहा है आपको फोन यूज करने में।
थोड़ा सा फोन जो है मे बी बड़ा लगेगा आपको, थोड़ी कर्व्ड एजेस और देखने के लिए मिलेगी। आगे बढ़ने से पहले आप 15 Pro लो या 14 Pro लो, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताता हूं जो आपको बहुत ज्यादा फायदा करने वाली है, मेरे को तो हर साल करती है, वो है HDFC का क्रेडिट कार्ड। स्पेशली आपको पता है कि HDFC जो है पार्टनर करता है apple के साथ, तो आपको बहुत मैसिव डिस्काउंट देखने के लिए मिलता है। आपको जो सबसे पहले कुछ और फीचर्स भी बताता हूँ। 5% कैशबैक मिलेगा आपको Amazon, Book My Show, Cult Fit, Flipkart, Myntra, Sony Liv, Zomato, Swiggy, Tata Cliq सब पे देखने के लिए मिलने वाला है। 1% कैशबैक है on all other spends including EMI and wallet transactions. Thousand worth gift voucher आपको मिलने वाला अगर आप स्पेंड करते हो 1 lakh and above in each calendar quarter. Up to 20% discount मिलेगा आपको पार्टनर रेस्टोरेंट जैसे कि स्विगी, लॉन्च एक्सेस है, फ्यूल सरचार्ज है, वेलकम बेनिफिट्स बहुत सारे हैं। और अगर मैं करंट ऑफर्स की बात करूं तो आपको जो है 6000 इंस्टेंट डिस्काउंट मिलता है 14 Pro, 14 Pro Max पे, 5000 मिलता है 14, 14 प्लस पे, 13 पे मिलता है 3000, 13 मिनी पे भी सेम, और 2000 मिलता है आईफोन 12 और आईफोन SE पे। तो ये जो है कुछ कमाल के ऑफर्स हैं, आपको जो है बहुत ज्यादा ये यूजफुल कार्ड रहने वाला है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। अब आते हैं Performance पे। बायोनिक चिप को खत्म कर दिया है apple ने, इंट्रोड्यूस कर दिया A17 बायोनिक नहीं A17 Pro chip. A16 bionic chip जो थी 14 Pro में, उसके कंपैरिजन में कुछ अच्छे खासे अपग्रेड्स आपको देखने के लिए मिलते हैं। एक सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज कि ये प्रोसेसर बेस्ड है 3 नैनोमीटर प्रोसेस पे, जो कि इस चिप को कहीं ज्यादा एफिशिएंट बनाता है। इसमें आपको जो है 6 core CPU with 2 performance and 4 efficiency cores देखने के लिए मिलते हैं, जो कि आपको 14 Pro में भी देखने के लिए मिलते हैं। 6 कोर GPU है, iPhone 14 Pro में था 5 core GPU, 16 core neural engine as same as iPhone 14 Pro, but GPU और ये जो प्रोसेसर है 3 नैनोमीटर प्रोसेस पे, ये कहीं ज्यादा Performance इंक्रीज करता है। अराउंड 20% इंक्रीज आप लोगों को देखने के लिए मिलता है, एंड 3 टाइम्स फास्टर है, ऐसा apple ने जो है बोला है। बट ऑब्वियसली जब फोन आएगा तो हम लोग प्रॉपरली जो है टेस्ट भी करने वाले हैं। और साथ ही साथ अगर मैं गेमिंग की बात करूं Performance वाइज, तो इस बार एक मेन हाईलाइट था Performance में गेमिंग, बिकॉज अब आप जो है अच्छे तरीके से गेमिंग कर पाओगे। और iPhone 15 Pro हम लोग प्रॉपरली बोल सकते हैं कि ये गेमिंग फोन है। फोटोज की बात करते हैं, Camera की बात करते हैं, वीडियो की बात करते हैं, जो कि आईफोन की you know priority है, स्पेशलिस्ट है भाई आईफोन इसमें। तो यहाँ पे जो है 5x ऑप्टिकल जूम आपको देखने के लिए मिलता है प्रो Max में, और ये जो है आपको प्रो में देखने के लिए नहीं मिलने वाला, जो कि थोड़ी गलत बात है। apple चाहता है कि आप प्रो Max परचेज करो। पहले ऑप्शन था आपको 1 और 3 ऑप्टिकल जूम का, अब यहाँ पे जो आपको 5x ऑप्टिकल जूम देखने के लिए मिलता है। स्मार्ट HDR4 था iPhone 14 Pro में, अब iPhone 15 Pro में आपको स्मार्ट HDR5 देखने के लिए मिलता है फॉर फोटोज, और ये iPhone 15 Pro और iPhone 15 Pro Max दोनों में सपोर्ट करता है।
मैक्रो फोटोग्राफी की बात करूं तो डिफरेंट आपको अब एलिमेंट्स देखने के लिए मिलते हैं। जैसे कि apple ने इवेंट में भी बोला, आपको अब सेवन डिफरेंट लेंसेज एक तरीके से सपोर्ट करता है, बिकॉज मैक्रो फोटोग्राफी में और वैसे भी अब आपको मल्टीपल जूम्स देखने के लिए मिलेंगे, जैसे कि 24 mm, 36, 48, तो मतलब डिफरेंट यहाँ पे जो है जूम आपको देखने के लिए मिलने वाला है, जिससे आपको you know may be photography अच्छी कर पाओगे, आपको दूर के शॉट्स अच्छे से आप ले पाओगे, क्लोजअप अच्छे से ले पाओगे, इन डेप्थ पिक्चर्स जो है बहुत ज्यादा अच्छी होने वाली है। प्रोरेस वीडियो पहले 14 प्रो में 4K 30 FPS support करती थी, iPhone 15 Pro में 4K 60 FPS support करती है। वहीं पे आपको दो चीजें और देखने के लिए मिलती है, लॉग वीडियो रिकॉर्डिंग और अकेडमी कलर इंकोडिंग सिस्टम इस iPhone 15 Pro में, इसमें नहीं सॉरी अभी तो हाथ में नहीं आया, बहुत जल्दी हो रही है, तो आपको जो ये दो चीजें देखने के लिए मिलती है। और iPhone 15 के जो Camera है, जो 48 मेगापिक्सल का आपको लेंस देखने के लिए मिलता है, उसमें इंक्रीज फोकल लेंथ है 24 मिलीमीटर, जो कि you know pictures बहुत ज्यादा अच्छी करने वाली है आपको iPhone 15 Pro में। Connector की बात करते हैं, USB type C, USB 3 का आपको सपोर्ट देखने के लिए मिलता है, जिसकी स्पीड जाएंगी up to 10 Gbps, 20% faster data transfer जो है होने वाला है as compare to iPhone 14 Pro। इसके लिए मैं सबसे ज्यादा एक्साइटेड हूँ, फाइनली USB-C देखने के लिए मिलेगा। और एक अच्छी चीज, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो एक रेगुलेशन दिया था कि जो भी फोन्स होंगे वो इसरो का जीपीएस सिस्टम जो है यहाँ पे सपोर्ट करेगा। आपको जो है नेव आईसी या NAVIC, सॉरी मेरे को प्रोनाउंसिएशन नहीं पता, इसरो का जो नेविगेशन सिस्टम है वो देखने के लिए मिलता है iPhone 15 Pro में। तो ये जो है बहुत ज्यादा अच्छी चीज है। तो ये था बेसिक सा कंपैरिजन। डिटेल कंपैरिजन जब हाथ में फोन आएगा और वो सारी चीजें आई नो आप उसका वेट कर रहे हो, तो उसकी भी हम लोग जो है you know testing वगैरह सब करेंगे, बट एक बेसिक डिफरेंस आप लोगों को समरी में मैंने दिया iPhone 14 Pro versus 15 Pro। और अगर Conclusion की बात करूं तो अगर आपके पास iPhone 14 Pro ऑलरेडी है तो मेरे हिसाब से आपको iPhone 15 Pro पे नहीं जाना चाहिए, because type C titanium body I know special है, इंपॉर्टेंट है, बट मेरे को नहीं लगता कि एक बहुत बड़ा अपग्रेड होगा फॉर नाउ, बिकॉज आप ऑलरेडी 1.5 लाख खर्च करके जो है 14 Pro लेके बैठे हो। बट वहीं पे अगर आपके पास 12 है, 13 है या फिर 14 भी है और आपके पास you know मन है आपको एक प्रो फोन लेने का जिसमें अब टाइप सी भी है, 4-5 साल आराम से चलेगा, अब आने वाले सालों में कोई एक बहुत बड़ा मेजर डिफरेंस जो है फोन में नहीं होने वाला, Design वाइज चेंजेस होते रहते हैं, बट इससे बड़ा चेंज आपको कोई भी देखने के लिए नहीं मिलेगा। तो आप डेफिनेटली 15 Pro पे स्विच कर सकते हो या फिर 15 Pro Max पे, बट 14 Pro से अपग्रेड करना मेरे को जो है वर्थ नहीं लगता, स्पेशली इस टाइम पे। अगर पैसे हैं तो कर लो भाई, फिर मैं कौन हूं आपको मना करने वाला। तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल पे नए हो प्लीज सब्सक्राइब कर देना। HDFC Card को आप लोग जो है डाउनलोड कर सकते हो, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, स्पेशली 15 परचेज करने के लिए या आने वाली बिग बिलियन डेज सेल में। डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है। तो मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Take care, bye.